बनारसी पान और बनारसी लंगड़ा आम के साथ ही रामनगर का भंटा और आदम चीनी चावल को जीआई टैग का दर्जा दिया गया है, जिस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर रजनीकांत जी, जीआई एक्सपर्ट और पद्मश्री हैं। डॉक्टर साहब, किस तरह से इनको जीआई टैग से सम्मानित किया गया है और क्या इसमें आपकी क्या भूमिका रही और कितना संघर्ष करने के बाद ये मिला है?
देखिए, बनारस जो अपने आप में दुनिया का प्राचीनतम शहर है और इस शहर को पहले से ही 18 जीआई उत्पाद मिले हुए हैं यहाँ के हैंडलूम और हैंडीक्राफ्ट को। कृषि के उत्पादों में, फल के उत्पादों में ये पहली प्रक्रिया शुरू हुई। कोविड के कठिन समय में हम लोगों ने जीआई के लिए लंगड़ा आम का, बनारस पान का पत्ता, आदम चीनी चावल और रामनगर के भंटा, जो ब्रिंजल है, बैगन है, ग्रीन कलर का, गोल रंग का, बड़े साइज का, उसको हम लोगों ने आवेदन किया क्योंकि किसानों की मांग थी लंबे समय से कि उनके उत्पादों को बचाया जाए, उसके नाम पे डुप्लीकेसी हो रही है। तो दो साल की एक लंबी कानूनी प्रक्रिया के बाद 31 मार्च को अधिकृत रूप से इसकी घोषणा हुई कि चारों उत्पादों को ये जीआई का दर्जा प्राप्त हुआ। 33 प्रोडक्ट को पूरे देश में जीआई मिला है, जिसमें 20 प्रोडक्ट को हमारे द्वारा फैसिलिटेट किया गया उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, जम्मू कश्मीर और लद्दाख में, चार राज्य में ये ये सफलता मिली है। अब बनारस का पान और लंगड़ा आम वैसे भी बड़े ख्याति प्राप्त रहे हैं, लेकिन किसान को जीआई का दर्जा मिलने के बाद एक बड़ा फायदा ये होगा कि अब ये पूरी दुनिया में जीआई टैग के साथ जाएंगे, असली उत्पाद जाएंगे। अभी तक इसके नाम पे दूसरी चीजें भी चली जाती थी।
बनारसी पान के नाम पर लोग कहीं का भी पान खिला देते
बनारसी पान के नाम पे कहीं का पान खिलाते थे, लंगड़ा आम बेचते थे, बोलते थे बनारसी लंगड़ा आम है, कोई दूसरा चावल के बाद आदम चीनी बोल देते थे, ग्रीन रंग का बैगन कहीं का भी हो गया बोलते थे रामनगर का भंटा है। तो इससे किसानों को की को क्षति हो रही थी उनके उत्पादों को जो है। दूसरा, आने वाले समय में NABARD, horticulture department, agriculture department, DPIIT, ministry of commerce एक बड़े पैमाने पे इनके लिए स्कीम लेकर के आएगा, इनके प्रोत्साहन के लिए, इनको आगे बढ़ाने के लिए, मार्केट डेवलप करने के लिए, अपीडा के माध्यम से निर्यात बढ़ेगा। तो एक सारी प्रक्रिया शुरू होगी और हमें लग रहा है कि किसान को एक अच्छा फायदा होगा और उपभोक्ताओं को सबसे बड़ा फायदा होगा कि असली सामान उनको प्राप्त होगा।
कितने प्रोजेक्ट अभी तक बनारस के हैं जो जीआई से जुड़े हुए हैं?
देखिए, बनारस में 2007 से शुरुआत हुई थी प्रक्रिया। 2009 में बनारसी साड़ी को पहली बार जीआई मिला, बनारस ब्रोकेट और साड़ी। बाद में वो धारा बहती गई और यह 18 उत्पाद हो गए यहाँ पे। माननीय प्रधानमंत्री जब कहते हैं आत्मनिर्भर भारत, लोकल से ग्लोबल, यही जीआई लोकल से ग्लोबल है। पूरी दुनिया जब पूछेगी कि आपका लोकल क्या है, इसकी गारंटी कैसे देंगे, तो वो जीआई टैग उसकी गारंटी देगा पूरी दुनिया में। 18 के बाद चार और शामिल हो गए। तो अभी उत्तर प्रदेश में इस समय 45 उत्पाद हैं और जिसमें Varanasi परिक्षेत्र में और आसपास के जनपद मिला दें तो उसमें 22 उत्पाद अब जीआई की श्रेणी में शामिल हो गए। इसके अलावा उत्तर प्रदेश का जो सबसे प्रसिद्ध अलीगढ़ का ताला, हाथरस की हींग, मुजफ्फरनगर का गुड़, बखीरा का मेटल क्राफ्ट, प्रतापगढ़ का आंवला, नगीना की वुड कार्विंग और बांदा का सजर पत्थर इसी बार जीआई में शुमार हुआ है। और ये सारे के सारे उत्पाद ऐसे हैं जो निर्यात की श्रेणी में हैं, जो पूरी दुनिया में जिनका परचम है। अब ये एक ब्रांड के साथ में, जीआई ब्रांड के साथ में लोकल से ग्लोबल होंगे। और हमें लग रहा है कि शायद सोने की चिड़िया को बढ़ाने का ये सबसे बड़ा जो प्रयास है वो यही प्रयास है।
तो लगभग और कितने प्रोडक्ट हैं जो चुने गए हैं जीआई को लेकर पूरे यूपी में?
देखिए, उत्तर प्रदेश में अभी 20 उत्पादों को और जीआई के लिए फाइल किया जा चुका है, जिसमें बनारस की तिरंगी बर्फी, लाल पेड़ा, ठंडई, चिरई गांव का करौंदा और लाल भरवा मिर्च ये शामिल है। 10 के लिए और आवेदन नाबार्ड को दिया गया है और राज्य सरकार भी 25 उत्पादों को जीआई करवाने की प्रक्रिया शुरू कर चुकी है उत्तर प्रदेश सरकार। तो हमें लग रहा है कि आने वाले समय में मार्च 2024 तक उत्तर प्रदेश से कुल 75 जीआई उत्पाद हो जाएंगे और हमें लग रहा है कि शायद यही भारत में सर्वाधिक होगा और एक नया कीर्तिमान भी स्थापित होगा।
ये जीआई होने से किसानों को भी फायदा पहुंचेगा, उनकी आमदनी बढ़ेगी।
देखिए, जीआई होने से मैं बताऊं कि किसान को कम से कम 30 से 50 प्रतिशत की वृद्धि उनकी आय में होगी। उसका कारण क्या है कि जब असली उत्पाद की मांग होगी तो उसका प्रोडक्शन उसी भूभाग में होगा। अब उसकी क्षतिपूर्ति दूसरी जगह से नहीं की जा सकती है। जैसे अब बनारसी लंगड़ा अगर कोई मांगेगा तो बागवानी तो यहीं रहेगी, बाग यहीं पर रहेंगे, उत्पाद यहीं से जाएंगे। नहीं तो अभी क्या था, बनारसी लंगड़ा की डिमांड हुई, किसी दूसरे राज्य के दूसरे हिस्से से लंगड़ा उठा के भेज दिया, किसी बिहार के आम को मालूम है कि बनारसी लंगड़ा करके भेज दिया। मुंबई, ये बंगाल में भी कुछ इलाके हैं जहाँ पे कि लंगड़ा की कुछ वैरायटियाँ होती हैं, उसको बनारसी लंगड़ा करके भेज दिया। लेकिन अब वो नहीं हो पाएगा। बनारसी लंगड़ा मतलब 5-6 जिले का, बनारस, गाजीपुर, बलिया, जौनपुर, मिर्जापुर, सोनभद्र का कुछ इलाका, यहीं के आम को बनारसी लंगड़ा कहा जाएगा और वही किसानों का उत्पाद वो देश में विदेश में जाएगा।
पहचान होगी। तो कहीं ना कहीं किसानों की आमदनी बढ़ेगी, इसके साथ साथ बनारस की पहचान भी अब पूरे देश में होगी, क्योंकि जिस तरह से डुप्लीकेसी होती थी बनारसी पान के नाम पर और बनारसी लंगड़ा आम के नाम पर, वो डुप्लीकेसी दूर होगी। जी, बनारसी पान, लंगड़ा आम और भंटा और आदम चीनी को जीआई दर्जा दिया गया है। किस तरह से बनारसी देखते हैं, क्योंकि पान बनारस का हर जगह मशहूर है।
ये बनारस के लिए गौरव का विषय है और बनारस चूँकि सांस्कृतिक राजधानी और प्राचीन राजधानी रही है सांस्कृतिक क्षेत्र में, तो जो बनारसी पान है, यह बनारसी पान के कायल तमाम देसी विदेशी सेलिब्रिटी, नेता, अभिनेता तमाम लोग रहे हैं। और बनारस का जो स्वाद है पान का, जो यहाँ पे जो आपको किसी भी शहर में नहीं मिलेगा, वो इवन यहाँ तक कहीं कहीं विश्व में नहीं मिलेगा। तो यहाँ का जो पान का जो स्वाद चख लेगा वो हमेशा यहाँ की पान मांगेगा ही मांगेगा।
बनारसी पान के नाम से लोग दुकान चला रहे थे, डुप्लीकेसी कर रहे थे, तो उस पर भी रोक होने की
जी जी। बिल्कुल निश्चित रूप से, क्योंकि बनारसी पान जो है, जो यहाँ के कत्था है, जो यहाँ का चूना है, जो यहाँ की चीज़ें हैं, वो ये बनारस में ही मिल सकती हैं। आप बनारसी पान बम्बई में बेच देंगे लेकिन वो स्वाद नहीं मिलेगा। जो खाने वाले वो पकड़ लेते हैं कि ये बनारसी पान है कि बॉम्बे का पान है, या कहीं भी आप लगा के टैग बेचिए, लेकिन जो बनारसी पान है उसका स्वाद अलग है। जो यहाँ का मघई है, जो यहाँ का पान है, जो यहाँ का सुपारी है, जो यहाँ का जर्दा है, तम्बाकू है, वो अलग है।
मेरा नाम अभय मिश्रा है।
अभय जी, बनारसी पान को जीआई टैग मिल गया है, कितना गौरव की बात है बनारस के लोगों के लिए और बनारसी पान के लिए?
ये बहुत ही गौरव की बात है बनारस के लिए, काशीवासियों के लिए और पान व्यवसायियों के लिए, विशेषकर हम काशीवासियों के लिए कि जो पान बनारस में पहले भी लगता था और विश्व प्रसिद्ध हुआ करता था। एक गाना भी अमिताभ बच्चन साहब का गाया हुआ था उसमें कि खैके पान बनारस वाला। तो निश्चित तौर पे जीआई टैग मिलने के बाद अब देश ही नहीं विदेशों में भी इस पान की प्रकृति का सौंदर्य बढ़ेगा और पान व्यवसायियों को भी इससे आर्थिक लाभ होगा। निश्चित तौर पे काशी के लिए बहुत गौरव की बात है।
क्या नाम है आपका?
अनुभव गुप्ता नाम है।
अनुभव जीआई टैग मिलने के बाद किस तरह का लाभ मिलेगा दुकानदारों को?
पान पान का पत्ता है वो भी कमाएँगे। और इतना आइटम इसमें है बहुत सारा आइटम है वो भी कमाएँगे हम लोग भी कमाएँगे।
किस तरह का अलग पान होता है यहाँ पर, क्या क्या मिलाते हैं आप लोग?
मीठा इसे घर पे कत्था बनता है पत्ता आता है ये पकता है बनारसी पान फ़ेमस है। बनारस आए पान नहीं खाएँ तो क्या नहीं खाएँ कुछ नहीं खाएँ।
तो जीआई मिलने के बाद फायदा होगा, विदेशों तक पहचान भी मिलेगी।
सबको फ़ायदा है विदेश से जैसे दूर दूर से आते हैं तो लोग बनारसी पान खाना आता है तो ये पान खिला के हम लोग खिलाते हैं।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।